हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज की जो हम अपनी क्लास है वो स्टार्ट कर लेते हैं। आज हम कौन सा Phylum पढ़ने वाले हैं? आज हम Phylum पढ़ेंगे PLATYHELMINTHES। कौन सा Phylum पढ़ेंगे आज हम? आज हम पढ़ेंगे PLATYHELMINTHES। ठीक है, अभी तक हमने पॉरीफेरा कंप्लीट कर लिया है, सिलेंट्रेटा कंप्लीट कर लिया है, टीनोफोरा कर लिया है। Now the fourth one is phylum PLATYHELMINTHES। ठीक है, अब PLATYHELMINTHES को कॉमनली क्या बोला जाता है? इनको बोला जाता है, क्या बोला जाता है इनको? एक मिनट, इनको बोला जाता है फ्लैटवॉर्म्स। इनको क्या बोला जाता है? इनको फ्लैटवॉर्म्स बोला जाता है। और इनको फ्लैटवॉर्म्स क्यों बोला जाता है? क्योंकि इनकी जो बॉडी होती है, इनका जैसे ये आप बॉडी स्ट्रक्चर देख रहे हो ना, ये कैसी होती है? इनकी डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी होती है। कैसी होती है? Dorso ventrally flattened, dorso ventrally flattened body, जिसकी वजह से इनको क्या बोला जाता है? इनको बोला जाता है फ्लैटवॉर्म्स। ठीक है, PLATYHELMINTHES को क्या बोला जाता है? फ्लैटवॉर्म्स बोला जाता है। ठीक है, और क्यों बोला जाता है? क्योंकि इनकी जो फ्लैटवॉर्म्स की जो बॉडी होती है ना, वो ऐसे चपटी होती है। ठीक है, कैसी चपटी होती है? और जैसे कि आपने कार्टून वगैरह में भी देखा होता है ना, आ, कौन सा, अभी मुझे कार्टून का नाम तो याद नहीं आ रहा, जिसमें ऐसे दिखाते हैं कि हाँ, I think Mickey Mouse, I think Mickey Mouse, उसमें क्या होता है कि जैसे कोई ऊपर से कूदा, ठीक है, और वो बिल्कुल ऐसे रोड पे चिपक जाता है। क्या होता है वो, क्या होता है, बिल्कुल रोड पे चिपक जाता है। तो ऐसे ही इनकी बॉडी क्या होती है, बिल्कुल ही चपटी होती है। ठीक है, और किस तरह से होती है? डोर्सो वेंट्रली फ्लैट होती है। किस तरीके की होती है? डोर्सो वेंट्रली फ्लैट होती है। Got it. Now the another point is, अब ये होते कैसे हैं? या तो ये क्या पाए जाएंगे आपको, फ्री लिविंग मिलेंगे, फ्री लिविंग भी आपको देखने मिलेंगे। कैसे मिलेंगे? फ्री लिविंग देखने को मिलेंगे। और इनकी पैरासिटिक भी फॉर्म आपको देखने मिलेंगी। पैरासिटिक फॉर्म में भी ये क्या होंगे, प्रेजेंट होंगे। फ्री लिविंग होंगे, आराम से फ्रीली मूव करते रहेंगे, है ना। और पैरासिटिक मतलब कि किसी की क्या होगा, अंदर, है ना, या तो मतलब कि अंदर होंगे, बॉडी के अंदर होंगे, या फिर बॉडी के बाहर से वो न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करेंगे, है ना। तो कैसी फॉर्म भी पाई जाती है इनकी, पैरासिटिक फॉर्म भी पाई जाती है। ओके, कैसे होते हैं? फ्री लिविंग भी होते हैं और पैरासिटिक फॉर्म भी पाई जाती है। ठीक है, अब और भी इनके कैरेक्टर्स देख लेते हैं। वो क्या होते हैं, इनमें अब सिमेट्री की बात कर लेते हैं। इनमें सिमेट्री कैसी पाई जाती है? Bilateral symmetry.
कैसी सिमेट्री पाई जाती है? बाइलेटरल सिमेट्री पाई जाती है, ठीक है। लेकिन जब हमने टीनोफोरा पढ़ा था, टीनोफोरा में कैसी सिमेट्री थी? टीनोफोरा में सिमेट्री थी रेडियल। कैसे थे टीनोफोरा? वो थे रेडियली सिमेट्रिकल, ठीक है। लेकिन PLATYHELMINTHES जो हैं, फ्लैटवॉर्म्स जो हैं, वो कैसे हैं? वो है बाइलेटरल सिमेट्री, मतलब कि इनमें बाइलेटरल सिमेट्री क्या है, प्रेजेंट है, ठीक है। और इनमें आप देख लेते हैं लेयर्स की, जर्म लेयर की बात कर लेते हैं, तो इनमें जर्म लेयर को कितनी होती हैं? इनमें होती हैं तीन, और उनको क्या बोला जाता है? उनको बोला जाता है ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म। तो आपके जो ये फ्लैटवॉर्म्स हैं ये कैसे हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, मतलब कि इनमें एक्टोडर्म मिलेगी प्लस मीजोडर्म मिलेगी प्लस एंडोडर्म, तीनों जर्म लेयर इनमें पाई जाएँगी। तो ये क्या हुए? फ्लैटवॉर्म्स ट्रिप्लोब्लास्टिक, ठीक है। अब इनमें सिलोम की बात कर लेते हैं, क्या इनमें ट्रू सिलोम प्रेजेंट होता है? नहीं। तो ये कैसे हुए? ये होते हैं एसिलोमेट। कैसे होते हैं? एसिलोमेट, ठीक है। जब हमने टीनोफोरा पढ़ा था, टीनोफोरा कैसे थे? वो भी एसिलोमेट थे, है ना। लेकिन जब हमने टीनोफोरा में देखा कि कितनी जर्म लेयर पाई जाती थी, उनमें पाई जाती थी दो, तो वो कैसे थे? वो थे डिप्लोब्लास्टिक, ठीक है। और ये फ्लैटफॉर्म्स कैसे हैं? ये हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक, ठीक है। इतनी बात हो गई। अब हमने जब टीनोफोरा पढ़ा था, उनमें कैसा देखा था हमने, मतलब कि लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, उनमें हमने लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखा था टिश्यू लेवल का, मतलब कि बहुत सारी सेल्स जो हैं वो एग्रीगेट करके क्या बनाती हैं, टिश्यू की फॉर्मेशन कर देती हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है, PLATYHELMINTHES में हमें क्या देखने को मिलेगा? हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा organ level of organisation, organ level of organisation, मतलब कि सबसे पहले फर्स्ट टाइम किसमें आया organ level of organisation? PLATYHELMINTHES में। किसमें हमें देखने को मिला organ level of organisation? PLATYHELMINTHES में। अब तक किसी भी नहीं आया, जो भी हमने Phylum पढ़ा उसमें किसी में भी, अ, प्लस पॉइंट नहीं था ये, जो कि PLATYHELMINTHES का क्या है, एक तरीके का प्लस पॉइंट है, ठीक है। ये आपका इंपॉर्टेंट हो गया। क्या है ये आपका? ये है ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। इतनी बात क्लियर। फर्स्ट टाइम PLATYHELMINTHES में देखे गए थे ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। इसकी बॉडी की हमने बात कर लेती है, ठीक है। अब ये जो है, ये जो आप डायग्राम देख रहे हो ना, ये जो मैंने यहाँ पे इसके बीच में क्या मतलब कि राउंड राउंड बनाया है, इसको नाम दिया जाता है क्या? सकर्स। क्या है ये? ये है सकर्स। ये ऊपर भी क्या है? ऊपर भी क्या है? ऊपर भी क्या है? सकर्स हैं, एक मिनट एक मिनट, ऊपर भी क्या है, सकर्स हैं, ठीक है। ऊपर की तरफ है तो हमने इसको क्या नाम दिया, ओरल सकर्स हम इसको बोल सकते हैं, ठीक है। और ये इनकी बॉडी कैसी होती है, डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी होती है ना, तो ये वेंट्रल सकर्स है। कौन से हैं, ये हैं आपके वेंट्रल सकर्स फ्लैटवॉर्म्स के, ठीक है। तो ऊपर नीचे क्या दिए गए हैं, क्या प्रेजेंट होते हैं इनके, सकर्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब जो है बात कर लेते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे पढ़ा कि इनकी बॉडी डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी होती है, इनके पास इनकी पैरासिटिक फॉर्म भी पाई जाती है। अब अगर पैरासिटिक फॉर्म इनमें पाई जाती है तो सकर्स का कुछ ना कुछ तो काम होगा, है ना। पैरासिटिक फॉर्म मतलब कि अगर कोई आपकी बॉडी से, होस्ट से क्या ले रहा है, अगर कोई होस्ट बॉडी से, ठीक है, ठीक है, क्या कर रहा है, होस्ट बॉडी से न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब कर रहा है, क्या कर रहा है, न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब कर रहा है, ठीक है। होस्ट बॉडी से क्या कर रहा है, न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब कर रहा है। तो उसको अगर चिपकने के लिए, उसको न्यूट्रिएंट्स लेने के लिए होस्ट की बॉडी से कुछ ना कुछ तो चीजें चाहिए ना। जैसे कि एग्जाम्पल, हम क्या पीते हैं, हम फ्रूटी पीते हैं, ठीक है। छोटे पैकेट में ऐसे आ, मतलब कि वो कागज के उसमें कैन में आती है ना, और यहाँ पे एक छोटा सा छेद देते हैं और आपको स्ट्रो देते हैं। क्या देते हैं आपको, स्ट्रो देते हैं। तो वो इसमें डाल के और फिर हम पीते हैं ना। तो जैसे कि ये मान लो ये क्या है, ये फ्रूटी क्या है आपकी होस्ट है, ठीक है। और हम ह्यूमंस क्या हैं, या फिर आ, मतलब कि छोटा बच्चा क्या है, वो कोई ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। सपोज तो ये जब फ्रूटी पिएगा तो ये कहाँ से पिएगा, स्ट्रो से पिएगा ना, स्ट्रो की हेल्प से पिएगा। तो स्ट्रो हमारे लिए क्या हुआ, एक तरीके का मतलब कि आ, मतलब कि आ, वो हमारे पास हुक्स हो गए, सकर्स हो गए, एक तरीके से ये हुक्स और सकर्स की तरह काम करेगा, ठीक है। ये क्या होगी आपकी फ्रूटी हो गई, ठीक है। तो ये स्ट्रो किसकी तरह काम करेगा, हुक्स और सकर्स की तरह। ऐसे ही प्लेटफॉर्म्स में हुक्स और सकर्स जो हैं वो किसका, वो किसमें हेल्प करते हैं, न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करने में, उसको चिपकने में, ठीक है। तो अब जैसे कि हमने स्ट्रो लिया, ठीक है, ये क्या है, कोई पी रहा है, ठीक है, कोई ऑर्गेनिज्म है। एक मिनट थोड़ा सा क्लियर कर लेती हूँ मैं, है ना, ताकि अच्छे से समझ आ जाए।
ठीक है, ये कोई भी ऑर्गेनिज्म है, है ना, ह्यूमन है, छोटा बच्चा है, ठीक है, वो सक कर रहा है, खींच रहा है स्ट्रो से, ठीक है, फ्रूटी खींच रहा है स्ट्रो से, तो जो स्ट्रो होगी फ्रूटी की वो किसकी तरह काम करेगी, एज ए सकर की तरह काम करेगी, और यहाँ से क्या ले रहा है, फ्रूटी पी रहा है, ठीक है, कुछ ना कुछ एब्जॉर्ब कर रहा है। तो ऐसे ही जो फ्लैटवॉर्म्स हैं वो सकर्स की हेल्प से होस्ट की बॉडी से न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है, आई बात समझ में। तो इनके पास क्या होता है, फ्लैटवॉर्म्स के पास, फ्लैटवॉर्म्स के पास क्या प्रेजेंट होता है, हुक्स और सकर्स प्रेजेंट होते हैं, हुक्स एंड सकर्स, ठीक है, क्या होते हैं, hooks and suckers are present, hooks and suckers are present किसमें, फ्री लिविंग में थोड़ी ना पाई जाएगी, वो पाई जाएगी आपकी पैरासिटिक फॉर्म में, पैरासिटिक फॉर्म्स के पास प्रेजेंट होगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इनका काम। हुक का क्या काम होता है, हुक का काम होता है, ये किसमें हेल्प करता है, ये हेल्प करता है अटैचमेंट में, होस्ट बॉडी जो होगी ना उसकी अटैचमेंट में हेल्प करेगा हुक, ठीक है। सकर्स किसमें हेल्प करेंगे, सकर्स हेल्प करेंगे न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करने में। किसमें हेल्प करेंगे सकर्स, न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करने में, ठीक है, कहाँ से, from the host body, from the host body, ठीक है, आई बात समझ में। तो फ्लैटवॉर्म्स के पास क्या होते हैं, फ्लैटवॉर्म्स के पास हुक्स और सकर्स होते हैं। हुक्स हेल्प करते हैं बॉडी को, बॉडी के चिपकने में, स्टिक, मतलब कि एक जगह पे चिपक जाते हैं, जैसे कि फेविकोल होता है ना, कोई भी चीज़ जो टूट जाती है, ठीक है, फेविकोल होता है, ठीक है। तो फेविकोल एक तरीके से किसकी तरह काम करता है, फेविकोल हुक्स की तरह काम करता है कि उसके बिल्कुल ही चिपक जाता है, ठीक है। जिस भी मतलब कि मटेरियल को हम चिपकाएँगे उससे क्या होता है, बिल्कुल ही चिपक जाता है। एक फिर आती है फेविस्टिक, क्या आती है, फेविस्टिक भी आती है, है ना। उसका भी क्या काम होता है, उसका काम भी यही होता है कि जोड़ को मजबूत बना देना। ऐसे ही हुक्स का काम क्या होता है, हुक्स का काम होता है कि उसकी बॉडी से बिल्कुल ही चिपक जाना, ठीक है, छूटना भी नहीं, बिल्कुल चिपक जाना। और जो सकर्स होते हैं फिर वो क्या करते हैं, वो वहाँ से न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। आई बात समझ में। ये देख लिया हमने इनके पास कि हुक्स और सकर्स प्रेजेंट होते हैं, ओके। अब इनमें क्या होता है और, और देख लेते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम की। जब ये एब्जॉर्ब न्यूट्रिएंट्स की बात हो रही है यहाँ पे, तो हम इनके डाइजेशन की बात कर लेते हैं।
तो इनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो कैसा है? इनकम्प्लीट। डाइजेस्टिव सिस्टम इनका कैसा है? डाइजेस्टिव सिस्टम इनके पास इनकम्प्लीट पाया जाता है, मतलब कि एक सिंगल ओपनिंग ही होगी इनकी बॉडी में और वही एक्ट करेगी, ठीक है, वही एक्ट करेगी एज ए माउथ और एज अ एनस, ठीक है। क्या होगी, मतलब कि इनके पास क्या होगी, सिंगल ओपनिंग होगी इनकी बॉडी में, सिंगल ओपनिंग प्रेजेंट होगी। आई बात समझ में? ठीक है। अब हमने ये सारी चीज़ें देख ली कि फ्री लिविंग होते हैं, bilateral symmetry, triploblastic, acoelomate, organ level of organisation, hooks और सकर्स पाए जाते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम देख लिया हमने, ये सारी चीज़ें देख ली हैं। और इनके पास एक्सक्रीटरी सिस्टम का एक बारी देख लेते हैं। तो इनके पास क्या होते हैं, इनके पास कुछ स्पेशलाइज्ड सेल्स होती हैं। इनके पास क्या होता है, इनके पास कुछ स्पेशलाइज्ड सेल्स प्रेजेंट होती हैं और वो स्पेशलाइज्ड सेल्स कौन सी होती हैं, <coughs> सॉरी, और वो स्पेशलाइज्ड सेल्स कौन सी होती हैं, वो होती हैं फ्लेम सेल्स। कौन सी होती हैं स्टूडेंट्स? फ्लेम सेल्स, ठीक है। और फ्लेम सेल्स को और भी क्या नाम दिया जाता है, और नाम दे दिया जाता है प्रोटोनेफ्रीडिया। क्या नाम दिया जाता है? प्रोटोनेफ्रीडिया भी बोल दिया जाता है, ठीक है। स्पेशलाइज्ड सेल्स होती हैं इन ऑर्गेनिजम्स के पास, उनको क्या नाम दिया जाता है? फ्लेम सेल्स नाम दिया जाता है। अब इन फ्लेम सेल्स का काम क्या होता है, ठीक है, ये फ्लेम सेल्स करती क्या हैं, ये हेल्प करती हैं, हेल्प इन किसमें, ऑस्मोरेगुलेशन। किसमें हेल्प करती हैं? ऑस्मो रेगुलेशन में हेल्प करेंगी, और ऑस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रीशन में किसमें हेल्प करेंगी? ऑस्मो रेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन, ठीक है। जब हमने टीनोफोरा का देखा था उनमें तो कोई ऐसा था ही नहीं ना, कैसे पाया जाएगा, उनमें तो सिर्फ टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला, यहाँ पे हमें ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिला। तो इनके पास क्या होती है, फ्लेम सेल्स होती हैं, कुछ स्पेशलाइज सेल्स होती हैं एक्सक्रीशन के लिए, वो किस में हेल्प करती हैं, ऑस्मो रेगुलेशन में एज वेल एज एक्सक्रीशन में, ठीक है। एक मिनट बस, स्क्रीन को थोड़ा सा छोटा ताकि अच्छे से और हमारे पास स्पेस बन जाए और हम अच्छे से कर लें। इस साइड का जो है ये डायग्राम ये मैं मिटा देती हूँ। हम्म, अब हमारे पास खूब सारा स्पेस आ गया है, हम अच्छे से कर पाएंगे।
ये सारी चीजें हमने देख ली। यहाँ पे और क्या देख लेते हैं हम, ये देख लेते हैं कि ऑर्गेनिज्म मतलब कि हैं कैसे, ये कैसे हैं, ये हर्माफ्रोडाइट ऑर्गेनिजम्स हैं। कैसे होते हैं ये, ये होते हैं हर्माफ्रोडाइट। हर्माफ्रोडाइट बोल सकते हो या फिर मोनोइशियस बोल सकते हो, ठीक है। मतलब कि इनमें क्या होगा, इनमें मेल और फीमेल जो सेक्स ऑर्गन्स हैं वो प्रेजेंट होंगे सेम बॉडी में। Female plus male sex organs जो हैं, ठीक है, वो प्रेजेंट होंगे, present in the same body, ठीक है, इन द सेम बॉडी। आई बात समझ में? तो ये कैसे ऑर्गेनिज्म है, ये है हर्माफ्रोडाइट या फिर मोनोशियस बोल सकते हो, ठीक है, जहां पे क्या होगा, फीमेल और मेल सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट होंगे सेम बॉडी में, ठीक है। अब ये इनकी ये तो बात हमने कर ली, अब हम बात कर लेते हैं किसकी, अब बात कर लेते हैं फर्टिलाइजेशन की। तो इनमें कैसी फर्टिलाइजेशन देखने को मिलेगी, इनमें फर्टिलाइजेशन देखने को मिलेगी इंटरनल। लेकिन जब हमने टीनोफोरा में देखा था वहां पे कैसी फर्टिलाइजेशन थी, वहां पे फर्टिलाइजेशन थी एक्सटर्नल, ठीक है। कैसी फर्टिलाइजेशन थी वहां पे, वहां पे थी एक्सटर्नल। यहाँ पे कैसी फर्टिलाइजेशन है, यहाँ पे फर्टिलाइजेशन है इंटरनल, ठीक है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है, ओके। और यहाँ पे क्या चीज हम देख लेते हैं, जब इंटरनल फर्टिलाइजेशन हो रहा है, ठीक है, तो कोई भी मीडियम की रिक्वायरमेंट है ही नहीं। लेकिन जब टीनोफोरा में हमने पढ़ा था एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है वहां पे, तो वहां पे जो मीडियम था वो कौन था, वो पानी था, जहाँ पे गैमेट्स आके फ्यूज करते हैं, ठीक है, पानी में। यहाँ पे इंटरनल फर्टिलाइजेशन है। और यहाँ पे डेवलपमेंट कैसी है, यहाँ पे डेवलपमेंट है इनडायरेक्ट। कैसी डेवलपमेंट देखने को मिलेगी फ्लैटवॉर्म्स में, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट देखने को मिलेगी, मतलब कि लार्वल स्टेज देखने को मिलेगी इनकी लाइफ साइकिल में। और जो लार्वल स्टेज क्या हो-, क्या होगी, वो अडल्ट फॉर्म से बहुत ही डिफरेंट होगी। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है तो यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगी, लार्वल स्टेज प्रेजेंट होगी, ठीक है। इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होती है। और क्या चीज होती है इनमें बताओ जरा, और क्या चीज होती है? और इनमें एक चीज हमने देखने को मिलती है नर्वस सिस्टम के बारे में। किसके बारे में? नर्वस सिस्टम के बारे में।
अब देखो इनका जो नर्वस सिस्टम है, ठीक है, इनका जो नर्वस सिस्टम है ये इनकी डोर्सो वेंट्रली बॉडी है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे एक रोड मिलेगी आपको, यहाँ पे एक वो मतलब कि आपको देखने के मिलेगी, ठीक है। यहाँ पे एक कोड देखने को मिलेगी और यहाँ पे दूसरी कोड देखने को मिलेगी, ठीक है। और ये कोड्स जो हैं वो ऐसे अटैच होती हैं, कैसे अटैच होती हैं, ऐसे एक दूसरे के साथ। ये अंदर का स्ट्रक्चर मैं आपको दिखा रही हूँ बना के, ये कैसे एक दूसरे के साथ ऐसे अटैच होती हैं, ठीक है। जैसे कि अपनी हम देखते हैं ना सीढ़ी, घर में सीढ़ी तो सबके होती है, है ना, तो वैसे ही आपको इनमें नर्वस सिस्टम में क्या आपको देखने को मिलेगा, इनकी जो कॉर्ड्स हैं वो कैसे होती हैं, लैडर लाइक कॉर्ड्स होती हैं, ठीक है। सीढ़ी पे सब चढ़ते हैं ना, बचपन में सब चढ़ते हैं, कितनी मस्ती करते हैं, उछल कूद करते रहते हैं, कभी कभी तो पेरेंट्स भी चिल्लाते हैं गिर जाओगे लग जाएगी, फिर पार्क में जाके फिर शैतानी करेंगे कि चलो आज यहाँ से कूदेंगे वहां से कूदेंगे। तो ऐसा ही इनका जैसी सीढ़ी होती है वैसा ही, जैसे कि आप देखते हो ना, अ, ये क्या है, स्विंग है, ठीक है। तो इसके यहाँ पे चढ़ने के लिए क्या होती है, सीढ़ी होती है, है ना। यहाँ पे क्या हो गया, ऐसे पकड़ने के लिए हो गया। तो आप लोग ये सीढ़ी से जाके क्या करते हो, चढ़ते रहते हो, और यहाँ पे मतलब कि आप फिर ऐसे स्लिप करके नीचे आते हो, मस्ती करते हो ना, यहाँ से क्लाइंब करते हो। तो ऐसा ही इनका भी कैसा नर्वस सिस्टम में क्या होती है, कॉर्ड्स होती हैं, वो किस तरीके की होती है, नर्व कॉर्ड कैसी होती है, लैडर लाइक का कॉर्ड होती है, ठीक है। तो इनके जो नर्वस सिस्टम है उसके पास क्या होगी, consist, consist two, okay, consist two longitudinal nerve cord, longitudinal nerve cords arranged, arranged होती हैं कैसे, इन अ लैडर लाइक, सीढ़ी की तरह, ठीक है, इन अ लैडर लाइक, ठीक है। ये दो ऐसे जो ये वेंट्रल नर्व कॉर्ड आप देख रहे हैं ना लॉन्गिट्यूडनल, ठीक है, इनकी बात की है अभी तक हमने, ठीक है। और ये जो दो नर्व कॉर्ड हैं लॉन्गिट्यूडनल, ये अटैच होती किससे हैं, ठीक है, यहाँ पे लिख लेते हैं हम, both are attach, both are attached किससे, विद, किससे किससे, ट्रांसवर्स नर्व कॉर्ड से, किससे, विद ट्रांसवर्स नर्व कॉर्ड से, आई बात समझ में? मतलब कि ये दो लॉन्गिट्यूडनल तो हमने चीजें देख ली, बट ये दोनों both are attached with transverse nerve cord. ये दोनों अटैच किससे होती हैं? ट्रांसवर्स नर्व कॉर्ड से। किससे अटैच होती हैं? ट्रांसवर्स नर्व कॉर्ड से। आई बात समझ में? ठीक है ना। तो ये हमने देख लिया किसके बारे में, नर्वस सिस्टम के बारे में हमने ये देख लिया है। अब इनके पास पाया क्या क्या नहीं जाता है वो देख लेते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो इनके पास क्या हमने नोटोकॉर्ड देखी? क्या इनके पास हमने नोटोकॉर्ड देखी? बताओ जरा, नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है इनके पास? नहीं प्रेजेंट है। दूसरी चीज, क्या इनकी बॉडी जो है वो सेगमेंटेड है? मतलब कि क्या इनकी बॉडी में सेगमेंटेशन दिख रही है आपको? दिख रही है कि नहीं? नहीं दिख रही ना, ठीक है। ये तो देख ली दोनों चीजें, नोटोकॉर्ड नहीं है, सेगमेंटेशन नहीं है। और इनके पास रेस्पिरेटरी सिस्टम देखने को मिला हमें? क्या इनके बॉडी में रेस्पिरेटरी सिस्टम देखने को मिला? नहीं मिला, ठीक है। इनके पास रेस्पिरेटरी सिस्टम भी नहीं है। डिफ्यूजन होता है वो कैसे होता है? इनकी बॉडी सरफेस से, ठीक है। डिफ्यूजन कैसे होता है? वो होता है इनकी बॉडी सरफेस से। क्या हमें यहाँ पे सर्कुलेटरी सिस्टम देखने को मिला? इनके पास सर्कुलेटरी सिस्टम भी नहीं है। क्या नहीं है इनके पास? सर्कुलेटरी सिस्टम भी नहीं है। ना इनके पास नोटोकॉर्ड है, ना इनके पास सेगमेंटेड बॉडी है, ना रेस्पिरेटरी सिस्टम, ना सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है। और भी कुछ ऐसा है जो इनके पास नहीं है और हमने पढ़ा नहीं हो? एक्सक्रीशन का हमने देख लिया, डाइजेस्टिव सिस्टम का भी हमने देख लिया, नर्वस सिस्टम का भी हमने इनमें देख लिया, तो बाकी बचे हुए तो हमने यहाँ पे देख लिया कि ये इनमें प्रेजेंट नहीं होते हैं, ठीक है। अब देखो, जैसे कि हमने देखा, क्या देखा हमने, हाँ, कि फ्री लिविंग होते हैं और पैरासिटिक फॉर्म होते हैं, ठीक है। और जो पैरासिटिक फॉर्म होती हैं वो मोन, हाँ, मतलब कि मेनली होती कैसी है, वो एंडोपैरासाइट पाए जाते हैं। जो आपकी ये हाँ, मतलब कि प्लेटी हेलमिन्थ्स होते हैं, ये कैसे होते हैं, मेनली एंडोपैरासाइट्स, मतलब कि होस्ट बॉडी के अंदर प्रेजेंट होते हैं ये, मोस्टली मेनली एंडोपैरासाइट्स, ठीक है। कैसे होते हैं? एंडोपैरासाइट्स होते हैं, ठीक है। मतलब कि होस्ट बॉडी के अंदर प्रेजेंट होंगे, बाहर अटैच नहीं होंगे बॉडी के, बॉडी सरफेस पे नहीं, बॉडी के अंदर प्रेजेंट होंगे वो आपके, ठीक है। इसलिए उनको क्या बोला जाता है, इसलिए इनको बोला जाता है एंडोपैरासाइट्स, ठीक है। ये सारी चीजें भी हमने देख ली। अब देखो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं एग्जाम्पल्स की। किसकी? एग्जाम्पल्स की। एक मिनट, जो मैंने ये डायग्राम करी थी ये मैं अपनी बड़ी थोड़ी सी रब कर लेती हूँ, है ना, ताकि दिक्कत नहीं हो आप लोगों को। तो देखो यहाँ पे हम कर लेते हैं एग्जाम्पल्स।
क्या कर लेते हैं? एग्जाम्पल्स कर लेते हैं। तो एग्जाम्पल्स में पहले कौन सा एग्जाम्पल है? एग्जाम्पल है टेनिया। एग्जाम्पल क्या है? ये है आपका टेनिया, जिसको क्या बोला जाता है? जिसको बोला जाता है टेपवर्म। क्या बोला जाता है? टेपवर्म भी बोला जाता है, ठीक है, टेनिया टेपवर्म, ठीक है। पहला एग्जाम्पल हो गया हमारा। दूसरा एग्जाम्पल क्या है? दूसरा एग्जाम्पल है प्लेनेरिया। और जो ये आपका प्लेनेरिया है ये आपका कैसा होता है? ये आपका है फ्री लिविंग। जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा है कि जो फ्लैटवॉर्म्स हैं वो आपके कैसे होते हैं? वो आपके फ्री लिविंग भी प्रेजेंट होते हैं और पैरासिटिक फॉर्म भी पाई जाती है। तो प्लेनेरिया कैसे हुए आपके? ये हुए फ्री लिविंग, ठीक है, इतना हमने पढ़ लिया। थर्ड एग्जाम्पल हमारे पास क्या आता है? फेसियोला। थर्ड हमारे पास क्या आता है? थर्ड आता है फेसियोला। फेसियोला किस फॉर्म में पाया जाता है? ठीक है, फेसियोला का और क्या बोला जाता है? फेसियोला को बोला जाता है लीवर फ्लूक। क्या बोला जाता है? लीवर फ्लूक बोला जाता है। और ये कहाँ रहता है? ये होस्ट की बॉडी के अंदर रहता है, ठीक है। कहाँ प्रेजेंट होता है ये? यहाँ पे मैं लिख देती हूँ living inside, living inside the hosts, या तो ये प्रेजेंट होगा कहाँ पे? होस्ट के जो बाइल डक्ट है वहाँ आपको देखने को मिलेगा, या फिर उसके लीवर। हमें कहाँ देखने को मिलेगा? होस्ट के बाइल डक्ट पे देखने को मिलेगा या फिर लीवर में हमें देखने को मिलेगा। कहाँ का? फेशियो, फेसियोला जो है ये, जिसको क्या बोला जाता है? लीवर फ्लूक बोला जाता है। और ये कहाँ रहता है हमारी होस्ट की बॉडी में? बताओ कहाँ रहता है? ये रहता है होस्ट की बॉडी में। कहाँ पे? या तो हमें देखने को मिलेगा उसके बाइल डक्ट में, होस्ट के बाइल डक्ट में, है ना, सिंपल सी बात है, या फिर होस्ट के लीवर में देखने को मिलेगा। ये प्रेजेंट होता है इनसाइड। और जो इनकी पैरासिटिक फॉर्म होती है वो क्या होती है? मेनली एंडोपैरासिटिक फॉर्म। क्या पढ़ा हमने? मेनली एंडोपैरासिटिक फॉर्म होती है, ठीक है। ये सारी चीजें हमने जो है देख ली हैं। अब ये हमने जिसकी बात करी थी, किसकी बात करी थी? लीवर फ्लूक की बात करी थी। ये हमने जो ये डायग्राम देखा है ना, ये किसका डायग्राम है? ये डायग्राम है फेसियोला का। किसका डायग्राम है ये? ये डायग्राम है फेसियोला का। एक मिनट, बस, ताकि अच्छे से ये क्या हो जाए, क्लियर हो जाए कि ये हमने जो डायग्राम बनाया है ये किसका है, फैसियोला का डायग्राम है, ठीक है। तो एक बार क्या कर लेते हैं, रिवीजन कर लेते हैं फटाफट से PLATYHELMINTHES के बारे में। तो PLATYHELMINTHES को क्या बोला जाता है, फ्लैटवॉर्म्स भी बोला जाता है, क्योंकि इनकी बॉडी जो है वो कैसी है, वो है डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी होती है। फ्री लिविंग भी पाए जाते हैं और पैरासिटिक फॉर्म भी पाई जाती है, ठीक है। अब अगर इनकी पैरासिटिक फॉर्म है तो वो कैसी होगी, वो होगी एंडोपैरासाइट मेनली, ओके। इनके पास बायलेटरल सिमेट्री प्रेजेंट होती है। कैसी प्रेजेंट होती है, बायलेटरल सिमेट्री, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, मतलब कि इनके पास एक्टो एंडो मीजो तीनों जर्म लेयर प्रेजेंट होती हैं। एसिलोमेट होते हैं, इनके पास कोई ट्रूसिलोम प्रेजेंट नहीं होता। इनमें first time organ level of organisation देखने को मिली है, क्योंकि इससे पहले कि हमने जितने भी Phylum पढ़े उनमें अभी तक किसी में भी ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन नहीं देखा। हमने देखा या तो सेलुलर लेवल का या फिर टिश्यू लेवल का, ठीक है। तो इसका मतलब इनमें जो डिवीजन ऑफ लेबर होगा वो कहाँ, कैसा होगा, वो ज्यादा होगा as compare to last one, जो इतने भी हमने Phylum पढ़े उनसे, ठीक है। इनके पास और क्या प्रेजेंट होते हैं, इनके पास प्रेजेंट होते हैं क्या, हुक्स और सकर्स प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं, जो इनकी पैरासिटिक फॉर्म होगी ना उन्हीं के पास ही हुक्स और सकर्स प्रेजेंट होंगे। क्यों? क्योंकि अगर कोई फ्री लिविंग है वो तो ऐसे ही फ्रीली मूव करती रहेगी, उसको अटैचमेंट की क्या जरूरत है, है ना। फ्री लिविंग का मतलब ये हो ना कि वो फ्रीली आजादी से घूमती रहती है, यही मतलब हुआ उसका। पैरासिटिक फॉर्म का मतलब होता है कि अगर आप किसी चीज को स्टिक करना है तो आपके पास कुछ और, अ, मतलब कि, अ, जैसे क्लोज हो गया या फिर कोई, अ, और क्या बोल सकते हैं हम लोग, अ, जैसे कि छिपकली को आपने सबने देखा है तो वो कैसे दीवार पे चिपक जाती है ना, उसके पास भी उसके पैर्स वगैरह मतलब कि इस तरीके से होते हैं कि हाँ वो इजीली चिपक जाए दीवार पे, वरना पेंट करके रखते हैं तो वो कैसा होता है, वो बहुत ही प्लेन स्मूथ सरफेस होता है दीवार का, तो, तो वो गिर जाएगी, लेकिन वो गिरती नहीं है, नहीं गिरती है ना। तो ऐसे ही इनके पास भी फ्लैटवॉर्म्स के पास क्या होते हैं, हुक्स और सकर्स प्रेजेंट होते हैं, जो किसमें हेल्प करते हैं, जो हेल्प करते हैं हुक्स तो हेल्प करेंगे उनकी अटैचमेंट के, और सकर्स हेल्प करेंगे उन होस्ट बॉडी से न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करने में, ठीक है। ये चीज हमने देख ली। अब देख लेते हैं कि इनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो कैसा है। इनका डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा है, कंप्लीट है, सॉरी इनकम्प्लीट है, मतलब कि सिंगल ओपनिंग पाई जाएगी इनकी बॉडी पे, ठीक है। और वो किसकी तरह काम करेगी, वो काम करेगी एक्ट एज ए माउथ भी और एज ए एनएस भी, एंट्री एग्जिट दोनों का काम करेगी, ठीक है। जब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं एक्स-, मतलब कि एंट्री एग्जिट की, तो यहाँ पे देख लेते हैं कि इनके जो मतलब फ्लैटवॉर्म्स हैं इनके पास क्या होंगे, इनके पास क्या होते हैं, स्पेशलाइज्ड सेल्स पाई जाती हैं। क्या पाई जाती हैं, स्पेशलाइज्ड सेल्स पाई जाती हैं। और कौन सी होती हैं, वो होती हैं फ्लेम सेल्स। कौन सी होती हैं, वो होती हैं फ्लेम सेल्स। और इन फ्लेम सेल्स को प्रोटोनेफ्रीडिया भी बोला जाता है, ओके। और फ्लेम सेल्स हेल्प किसमें करती हैं, ऑस्मोरेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन।
ठीक है, किसमें हेल्प करती हैं? Osmoregulation as well as excretion. Got it, इतना है समझ में? और क्या है आगे, ये कैसे ऑर्गेनिज्म है? ये है हर्माफ्रोडाइट या मोनोशियस आप इनको बोल सकते हो। ये ऑर्गेनिज्म इनमें ये प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। और अगर हर्माफ्रोडाइट है मतलब कि इनमें फीमेल और मेल सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट होंगे सेम बॉडी में, ठीक है। ये आपका क्या है, फेसियोला है, मतलब कि इसमें फीमेल सेक्स ऑर्गन भी प्रेजेंट होंगे और मेल सेक्स ऑर्गन भी प्रेजेंट होंगे। तो ये कैसा ऑर्गेनिज्म हुआ? ये हुआ हर्माफ्रोडाइट, ठीक है। अब बात करते हैं कि इनमें फर्टिलाइजेशन कैसी होती है। इनमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन आपको देखने को मिलेगी। गैमेट्स मतलब जो होंगे वो कैसे फ्यूज करेंगे, अंदर फ्यूज करेंगे, ठीक है, बॉडी के अंदर, ना कि एक्सटर्नल मीडियम में। ओके, डेवलपमेंट इसमें आपको कैसे मिलेंगी, कैसे मिलेगी? इनडायरेक्ट डेवलपमेंट मिलेगी। सॉरी, मतलब कि इंटरनल फर्टिलाइजेशन है तो अ, मतलब कि वो बॉडी के अंदर ही फ्यूज करेंगे, ठीक है। और क्या बनाएँगे, एक नया ऑर्गेनिज्म बनाएँगे। फर्टिलाइजेशन अंदर होती है, जैसे कि ह्यूमंस में भी ऐसा ही होता है कि इंटरनल फर्टिलाइजेशन आजकल क्या होता है कि, अ, किसी किसी को किसी रीज़न की वजह से नहीं हो पाते हैं, कोई दिक्कत होती है तो वो फर्टिलाइजेशन बाहर भी, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन भी कराते हैं, ठीक है। आई बात समझ में? ओके, फिर हमने देखा यहाँ पे कि इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होती है। ओके, मतलब कि इनमें लार्वल स्टेज क्या होगी, प्रेजेंट होगी। कैसी होगी? लार्वल स्टेज प्रेजेंट होगी। उसके बाद हमें और क्या देखने को मिलता है यहाँ पे, यहाँ पे हमें देखने को मिलता है नर्वस सिस्टम। तो नर्वस सिस्टम इनमें इनके पास कैसा होगा, इनके पास क्या होगी, दो वेंट्रल नर्व कॉर्ड्स होंगी। क्या होंगी, दो वेंट्रल नर्व कॉर्ड्स होंगी जो अरेंज होंगी किसकी तरह, एक सीढ़ी की तरह, लैडर लाइक। और दोनों अटैच कैसे होंगी, दोनों अटैच होंगी किससे, ट्रांसवर्स नर्व कॉर्ड से। किससे अटैच होंगी, वो अटैच होंगी ट्रांसवर्स नर्व कॉर्ड से, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि इनके पास क्या क्या प्रेजेंट नहीं है फटाफट से, है ना। इनके पास क्या प्रेजेंट नहीं है, इनके पास प्रेजेंट नहीं है क्या, ना ही नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है इनके पास, ना ही सेगमेंटेशन प्रेजेंट है, ठीक है, ना ही इनके पास रेस्पिरेटरी सिस्टम प्रेजेंट है, ना ही सर्कुलेटरी सिस्टम। तो इनके पास ये चीजें प्रेजेंट ही नहीं है, ना तो नोटोकॉर्ड, ना सेगमेंटेशन, ना रेस्पिरेटरी सिस्टम, ना ही सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है। और ये जैसे कि हमने बात करी थी कि एंडोपैरासिटिक है, तो इनकी एंडोपैरासिटिक कौन सी फॉर्म होती है इनकी, एंडोपैरा, हाँ, मतलब कि सॉरी एंडोपैरासिटिक बोला मैंने, आ, इनके पास पैरासिटिक फॉर्म इनकी प्रेजेंट होती है और वो कैसी होती है, वो होती है एंडोपैरासाइट्स, मतलब कि बॉडी की जो होस्ट बॉडी है उसके अंदर प्रेजेंट होंगे ये मेनली।
ठीक है, जैसे कि लीच का एग्जाम्पल तो सबने देखा है, है ना। वो क्या करती है लीच का, बताओ जरा, लीच क्या है? वो तो एंडो पैरासाइट, हाँ, पैरासाइट नहीं है ना, फिर भी वो पैरासिटिक फॉर्म है। क्यों? क्योंकि भाई उसके पास भी क्या होते हैं, हुक्स और सकर्स होते हैं, तभी तो वो होस्ट की बॉडी से क्या कर लेती है, मतलब कि ब्लड सक करती है, है ना, न्यूट्रिएंट्स और एब्जॉर्ब लेती है थ्रू ब्लड। ठीक है, इसीलिए जब आप देखोगे कोई लीच अगर मतलब कि, अ, चिपकती है तो वो स्टार्टिंग में कितनी पतली होती है, ठीक है, दुबली पतली सी, लेकिन बाद में जैसे जैसे वो होस्ट की बॉडी से न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करती है वो उसका साइज क्या होता है, बड़ा होता जाता है, मोटी होती है, हट्टी कट्टी आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, वो आपकी कैसी पैरासिटिक फॉर्म होती है, एक्टोपैरासाइट्स। ठीक है, कैसी होती है, एक्टो, और ये कैसी है, एंडो। आई बात समझ में? तो ये था आज का हमारा क्या, PLATYHELMINTHES का, क्या था, PLATYHELMINTHES का। और अगर इसके बारे में आपको कुछ भी ना समझ में आए तो वो आप क्या कर सकते हो, वो कर सकते हो कमेंट, क्या कर सकते हो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हो, मेल भी कर सकते हो, ताकि क्या हो, जो भी क्वेरीज हो वो क्या कर लें, हम क्लियर कर लें इस Phylum के रिगार्डिंग। ठीक है, तो आई होप आप सबको अच्छे से समझ आया हो, समझ आया होगा। तो थैंक यू सो मच, आज के लिए बस इतना ही। टाटा बाय बाय, मिलते हैं किसमें, नेक्स्ट क्लास में। ओके, तब तक के लिए बाय बाय।